Hello everyone, welcome to my channel. Bulgaria में जन्मी बाबा वेंगा आजकल चर्चा का विषय बनी हुई हैं। कारण उनके द्वारा 2022 के लिए की गई भविष्यवाणियां सच होती हुई दिखलाई पड़ रही हैं। कौन-कौन सी भविष्यवाणियां सच हो चुकी हैं, आज उनके बारे में मैं अपने वीडियो में आप लोगों को बतलाने जा रही हूं, जो दो हज़ार बाईस में यानी 2022 में सच हो चुकी हैं और उन्होंने इसके बारे में पहले ही अपने शिष्यों को बतला दिया था। बुल्गारिया में जन्मी बाबा वेंगा बचपन से नेत्रहीन नहीं थी। मात्र 12 वर्ष की आयु में रेत बवंडर के चक्कर में फंस जाने के कारण जब बहुत सारी बालू, बहुत सारी रेत उनकी आंखों में चली गई, तब उस रेत के बवंडर में फंसने के कारण और उनकी आंखों में रेत चले जाने के कारण वो दृष्टिहीन हो गई, उनकी दृष्टि चली गई। लेकिन कहते हैं जब ये प्रकृति, ये डिवाइन आपसे कुछ छीन लेती है तो उसके बदले में कुछ आपको देती भी है। यही हुआ बाबा वेंगा के साथ। 12 वर्ष की आयु में जब उन्होंने अपनी दृष्टि को खो दिया, ठीक उसी समय से वो साइकिक बन गई, यानी भविष्य में देखने के लिए जो दृष्टि चाहिए वो ईश्वर ने उन्हें प्रदान कर दी। 85% उनकी भविष्यवाणियां आज तक सच होती गई हैं, लोगों ने देखा है। उनकी भविष्यवाणियां किसी भी पुस्तक में नहीं लिखी गई हैं, लेकिन उनके जो डिसाइपल्स हैं वो माउथ टू माउथ ये पब्लिसिटी करते रहते हैं कि बाबा वेंगा ने ये बात कही और वो बात कही। 9/11 और 26/11 वो दो महत्वपूर्ण भविष्यवाणियां हैं जिनके बारे में बाबा वेंगा ने सालों पहले भविष्यवाणी कर दी थी। इसके अलावा कोरोना के बारे में भी उन्होंने पहले ही बतला दिया था। अब मैं बतलाने जा रही हूं कि 2022 में उनकी कौन सी भविष्यवाणियां सच हुई जिनके बारे में उन्होंने पहले ही बतला दिया था। पहली भविष्यवाणी उन्होंने भयंकर बाढ़ के बारे में कहा है। दूसरी भविष्यवाणी उन्होंने भयंकर गर्मी और उससे होने वाले सूखे के बारे में कहा था कि संसार में कुछ प्रदेश जहां पर एक तरफ प्रलय, जहां पर एक तरफ बाढ़ की चपेट में रहेंगे, वहीं पर इस संसार में कुछ कंट्रीज ऐसे भी होंगे जहां पर भयंकर गर्मी और सूखा पड़ेगा। इसके साथ ही उन्होंने चाइना का भी नाम लिया। चाइना में अभी रिसेंटली आपने देखा बैंक, फाइव बैंक्स दिवालिया घोषित कर दिए गए और उन फाइव बैंक्स ने रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए कि जिन्होंने भी अपना पैसा उन पांच बैंकों में रखा है वो निकाल नहीं सकते। तो चाइना की कंडीशन प्लस चाइना की सड़कों पर दरार आ गई है भयानक गर्मी के कारण। तो जहां भयानक गर्मी का उपद्रव, उसकी भविष्यवाणी बाबा वेंगा ने की, चाइना की सड़कों पर वो दिखलाई पड़ रही है कि रास्ते में क्रैक्स आ गए हैं, लोग त्राहिमम त्राहिमम पुकार रहे हैं। फ्लड की भविष्यवाणी आप खुद देख रहे हैं कि जगह जगह भारतवर्ष में ही नहीं बल्कि बाहर भी बहुत सारी जगहों पर between Feb to April Australia और यूरोप के कई जगहों पर South Asia between Feb to April बाढ़ आई थी और अभी पश्चिमी Europe, Italy, Iran, France, Britain, London सूखा पड़ा हुआ है, भयंकर गर्मी पड़ रही है, तापमान 50 के ऊपर चला जा रहा है, रास्ते में क्रैक्स आ रहे हैं और लोग गर्मी के कारण त्राहिमम त्राहिमम कर रहे हैं। ये भविष्यवाणियां जो 2022 में सच हुई, आगे के लिए भी उन्होंने भविष्यवाणी की है। ये 2022 खत्म होते होते और भी कई उपद्रव प्रकृति के द्वारा लोग देखेंगे। पानी का संकट, वाटर क्राइसिस, उनकी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शन 2022 के लिए है। आज पश्चिमी यूरोप, उसके अलावा जहां पर भी भयंकर गर्मी पड़ रही है, सूखा पड़ गया है, वहां पर उन देशों में, मैंने जिन कंट्रीज के आपके नाम बताए, वहां पर वाटर क्राइसिस भी, वाटर शॉर्टेज भी लोग देख रहे हैं। यही वाटर शॉर्टेज आगे बहुत सारे और कंट्रीज में भी आप लोग देख पाएंगे। इसके अलावा उन्होंने चाइना के बारे में जो कहा वो भी आज सच हो गई है। चाइना के लोग भी परेशान हैं। महंगाई के बारे में उन्होंने कहा था कि इतनी भयंकर महंगाई हो जाएगी कि लोग सड़कों पर उतर आएंगे। आज देख लिया आपने, श्रीलंका में और पाकिस्तान में लोग सड़कों पर उतर आए हैं। कारण वहां पर भयंकर रूप से महंगाई हो गई है। लोग अपने जीवन में, दैनिक जीवन में काम आने वाली चीजें भी खरीद नहीं पा रहे हैं। इसके अलावा जो फ्लड के बारे में उन्होंने बतलाया, अभी रिसेंटली आपने असम में देखा है कितने बुरे हालात फ्लड के कारण हुए हैं, वहां के लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इसके अलावा कर्नाटका, और इंडिया में महाराष्ट्र, गुजरात, कई ऐसी जगहें हैं, कई ऐसे राज्य हैं जहां पर कि फ्लड आए हुए हैं। तो इस प्रकार से जो बाबा वेंगा ने 2022 के लिए भविष्यवाणियां की वो 100% सच हुई हैं। इसके अलावा रशिया के बारे में उन्होंने कहा कि 2022 में रशिया उस युद्ध को लड़ेगा जिसमें उसे हराना नामुमकिन हो जाएगा। महाभारत पार्ट टू जो रशिया अभी लड़ता चला जा रहा है, आप देख रहे हैं एक मजबूत राष्ट्र के रूप में आज भी वो अपनी जगह पर अडिग है, जहां पूरे संसार की करेंसी, हर देश की करेंसी जहां पर उसकी वैल्यू कम हो गई है, वहीं पर डॉलर और रशिया की करेंसी रूबल आज अपनी वैल्यू को बनाकर रखे हुए हैं। तो बाबा वेंगा की एक बहुत महत्वपूर्ण 2022 के लिए ये भविष्यवाणी सच हुई, जिसमें उन्होंने कहा कि रशिया की करेंसी नीचे नहीं गिरेगी, पहली बात, और दूसरी बात, रशिया को हराना नामुमकिन हो जाएगा। तो आज मैंने देखा कि बाबा वेंगा ने जो भी भविष्यवाणियां की 2022 के लिए, आगे भी उन्होंने बिजली के संकट को लेकर भी बात कही है। साथ ही दुनिया वाटर क्राइसिस को भी झेलेगी और भयंकर गर्मी से लोग परेशान होंगे। स्पेन के जंगलों में अभी भी वो आग लगी हुई है जो लाख कोशिशों के बावजूद भी जिसे बुझाया नहीं जा पा रहा है। तो यही वो भविष्यवाणियां थी जो सच हुई बाबा वेंगा के द्वारा, और आने वाले समय में देखेंगे कि और कौन सी उनकी भविष्यवाणी है जो सच हो रही है। Thank you very much for watching my video.